एक बार एक व्यक्ति ने महान फिलोस्फर सुकराथ से पूछा की सफलता का रहसे क्या है? सुकराथ ने उस इनसान को कहा कि वह कल सुबह नदी के पास मिले, वही पर उसे अपने प्रशन का जवाब मिलेगा. सुकराथ ने उस इनसान को कहा कि वह कल सुबह नदी के पास मिले, वही पर उसे अपने प्रशन का जवाब मिलेगा. वह व्यक्ती नदी में उतर कर आगे की तरफ जाने लगा, जैसे ही पानी उस व्यक्ती के नाक तक पहुँचा, पीछे से सुकराथ ने आकर अचानक से उसका मुंख पानी में डुबो दिया. वह व्यक्ती बाहर निकलने के लिए जट पटाने लगा, कोशिश करने लगा लेकिन सुकराथ थोड़े ज्यादा स्ट्रॉंग थे. सुकराथ ने उसे काफी देर तक पानी में डुबोए रखा. कुछ समय बाद सुकराथ ने उसे छोड़ दिया और उस व्यक्ती ने जल्दी से अपना मुंख पानी से बाहर निकल कर जल्दी जल्दी सांस ली. सुकराथ ने उस व्यक्ती से पूछा, जब तुम पानी में थे तो तुम क्या चाहते थे? व्यक्ति ने कहा जल्दी से बाहर निकल कर सांस लेना चाहता था सुकरात ने कहा यही तुम्हारे प्रश्न का उतर है जब तुम सफलता को उतनी ही तीवर इच्छा से चाहोगे जितनी तीवर इच्छा से तुम सांस लेना चाहते है तो तुम्हें सफलता निश्चित रूप से मिल जाएगी